Hi friends, this is dr alok patel from Mission Health Homeopathy and you all welcome to my YouTube channel. Today we, we are going to discuss a case of psoriasis. एक मेल पेशेंट जिसका एज ट्वेंटी ईयर ओल्ड है, उसको सोरियासिस का बीमारी है जो कई सालों से at least eight to ten year से सफ़र कर रहा है। उसने बहुत सारे डॉक्टर्स को ट्रीटमेंट लिया। एज you know कि एलोपैथी में सोरियासिस जैसी बीमारी का कोई इलाज नहीं होता, और उसने कुछ होम्योपैथिक डॉक्टर से भी ट्रीटमेंट कराया, कुछ आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी लिया। इस बीच उसने बहुत सारा ट्रीटमेंट करवा करवा करके वो थक चुका था। फाइनली मेरे किसी पेशेंट ने उसको रेफ़र किया कि आप यहाँ जाके देख लो, तो वो पेशेंट मेरे पास आया। उसने बताया कि सर ये काफ़ी पुराना हो गया, बहुत टाइम से चल रहा है, आठ से दस साल हो गया है, मैं थक गया हूँ इसका इलाज कराते कराते। मैंने पूछा तकलीफ़ क्या होती है इससे? पेशेंट बोलता है कि सर इसमें बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, ईचिंग इतना ज़्यादा होता है कि मैं परेशान हो जाता हूँ खुजा खुजा करके। मैंने पूछा ईचिंग ज़्यादा कब होती है? ईचिंग उसका, उसने बताया कि ईचिंग उसको गर्मी में, गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, हीट से होती है, या गर्म रूम में उसको खुजली जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और उसने बताया कि जैसे कि कुछ गर्म, गर्मी हो जाए, उसकी बॉडी के अंदर गर्मी हो जाए, जैसे कि कुछ एक्सरसाइज कर ले या सीढ़ियाँ चढ़ ले, तो उसने बोला कि बहुत ज़्यादा उससे ईचिंग होती है। मतलब किसी भी तरीके की गर्मी से या हीट से उसको ईचिंग होती है। फिर मैंने पूछा कि और, और क्या ऐसा वजह है जिससे आपका ईचिंग होता है? उसने बताया कि सर ईचिंग होता है जैसे मैं कभी-कभी अंडे खा लेता हूँ तो अंडे से भी मेरी ईचिंग बढ़ जाती है। इतना ज़्यादा ईचिंग होता है कि मत पूछिए सर क्या होता है मन में। मैंने पूछा क्या होता है? बोला सर कि अब लगता है कि ये कभी बीमारी ठीक ही नहीं होगी, इतना ज़्यादा चमड़ी से स्केल्स निकलता है और पूरी बॉडी में फैल, फैला हुआ है, ये पीछे भी है आगे भी है, इतने टाइम से ट्रीटमेंट ले रहा हूँ, पैरों में भी है। सबसे ज़्यादा मैंने देखा तो उसका बैक और फ्रंट वाला एरिया बहुत ज़्यादा कवर था, हेड कवर था, और हाथों में भी और पैरों में भी उसके इरप्शंस आ गए थे। फिर मैंने पूछा कि क्या मन में क्या विचार आता है? बोला सर ये इतने टाइम से चल रहा है तो अब मुझे लगता है कि ये बस यही चल, चलता रहता है कि ये ठीक होगा कि नहीं होगा, ऐसा ही चलता रहता है। मैंने कहा और? बोलता है कि सर कभी अब ऐसा तंग सा हो गया हूँ, ऐसा लगता है कि कुछ कर ले इस बीमारी की वजह से। मैंने पूछा क्या? बोला बस अब आप समझते तो ही हैं। फिर मैं समझ गया, फिर मैंने उससे और आगे नहीं पूछा। मैंने पूछा और? बोला सर कि और कहीं आने जाने की इच्छा नहीं होती, जैसे मैं कहीं जाऊं। मैंने पूछा क्यों नहीं जाते हो या क्यों ऐसी इच्छा हो रही है? बोला कि सर यदि कहीं मैं गया तो कहीं कपड़े उतारना पड़ेगा, दोस्तों के साथ यदि गया तो कपड़े उतारना पड़ेगा, लोग देखेंगे पूछेंगे क्या हो गया कैसे हो गया। तो इसलिए मैं नहीं जाता और गया और फिर कपड़े उतारे और लोगों ने देखे तो कहें कि किस तरीके की बीमारी लेके घूम रहा है तो कहीं लोग मुझे अलग ना कर दें। तो इसलिए मैं अवॉइड करता हूँ कहीं इधर उधर जाना। तो मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा और कुछ? मैंने पूछा गुस्सा आता है कि नहीं आता? बोला कि सर गुस्सा गुस्सा नहीं आता मुझे, इतना ज़्यादा कोई ख़ास गुस्सा नहीं आता, मैं शांत ही स्वभाव का हूँ। मैंने कहा और अपने बारे में बताओ। बोला बस सर यही है मेरा सबसे ज़्यादा यही तकलीफ़ है जो मुझे ये सोरियासिस ने हैरान कर रखा है, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है। तो मैंने कहा ठीक है। फिर मैंने उसके कुछ ये सारे सिम्टम्स को मैंने रिपर्टराइज़ किया, जैसे कि फर्स्ट मैंने रूब्रिक लिया डाउटफुल रिकवरी ऑफ, जैसे पेशेंट ने बताया कि अब ये बीमारी ठीक होगी या नहीं होगी, बस यही चलता रहता है। दूसरा रूब्रिक लिया मैंने सुसाइडल थॉट्स, क्योंकि उसको लगता है कि कुछ कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो सुसाइडल थॉट्स मैंने एक दूसरा रूब्रिक लिया। तीसरा रूब्रिक लिया फियर ऑफ निगलेक्टेड बीइंग, कि कहीं जाऊंगा तो लोग यदि मैंने कपड़े उतार दिए लोग देखेंगे तो कहेंगे किस तरीके की बीमारी है और कहीं लोग उसको अलग ना कर दें, तो फियर ऑफ निगलेक्टेड बीइंग या रिजेक्टेड बीइंग। चौथा रूब्रिक था fear of opinion of others, लोग उसके बारे में बात करेंगे कि कैसी बीमारी है, लोग कहेंगे कि ये क्या हो गया तुमको। और दूसरा ये fear of opinion of others हुआ। और उसके कुछ जो जनरल सिम्टम थे, जो उसके ईचिंग की जो मॉडलिटीज़ थी, मैंने भी उसको रिपर्टराइज किया। जैसे कि क्या रूब्रिक था उसका, itching aggravate from warmth becoming, यदि वो एक्सरसाइज कर लेता है या सीढ़ियाँ चढ़ लेता तो बॉडी गर्म होने से उसका ईचिंग बढ़ जाता है, तो एक ये रूब्रिक था। और skin eruptions itching aggravated by warmth, and generalities में जाके मैंने देखा तो उसमें जनरलिटीज़ में फूड एंड ड्रिंक में एग एग्रावेशन, ये सब रूब्रिक्स को मिला के जो भी मेडिसिन आती है वो थी पल्सेटिला। तो फर्स्ट में ये पल्सेटिला जो प्रिस्क्रिप्शन था ये तो बहुत बाद में मैंने दिया है, सबसे ये क्योंकि टोटलिटी भी मैंने बाद में बताई थी। फर्स्ट टाइम जो पेशेंट आया था मैंने उसको मर्क वगैरह दिया था, वार्म से ईचिंग होना और ये सब, तो उसका कोई ख़ास रिजल्ट बिल्कुल भी रिजल्ट नहीं आया। पर इस केस में मैंने जैसे ही सेकेंड विजिट में उसको मैं पल्सेटिला देता हूँ तो पल्सेटिला नेक्स्ट वीक वो वो आता है तो बोलता है सर थर्टी का एक ही डोज दिया था मैंने, तो बोलता है सर आपका वो जो डोज लास्ट टाइम का जो मेडिसिन था उसमें बहुत अच्छा था, कोई भी ईचिंग नहीं हुआ। और उसके इरप्शंस वैसे ही थे।
फिर से मैंने उसको पल्सेटिला थर्टी दे के छोड़ दिया। बोला कि इस टाइम पे भी ईचिंग नहीं हुआ, थोड़ा इरेप्शंस में ड्राइनेस ड्राइनेस आई है। अब इसके बाद फिर मैंने कोई रिपीटिशन नहीं किया। फिर मैं उसको पंद्रह दिन बाद सीधे ज़ीरो बाई वन से स्टार्ट कर देता हूँ दिन में दो बार, क्योंकि उसका ईचिंग वापस आ गया था और वापस थर्टी देने से जा नहीं रहा था। तो मुझे समझ में आ गया था कि पल्सेटिला इसका रेमेडी है और पल्सेटिला ही देना चाहिए। तो ज़ीरो बाई वन से मैंने स्टार्ट किया, ज़ीरो बाई वन उसको फिफ्टीन डेज़ का दिया। ऑलमोस्ट उसके देने के बाद ऑलमोस्ट उसका eruptions fifty to seventy percent better हो चुका था। अब उसके बाद मैंने एल एम वन को फिर से रिपीट किया टेन स्ट्रोक दे के, तो क्योंकि एल ज़ीरो बाई टू नहीं था मेरे पास, तो एक महीने का मेडिसिन होने के बाद उसको नाइन्टी परसेंट उसका इरप्शंस बेटर हो गया। फिर वो दो महीने का मेडिसिन लेने के लेके गया था। फिर उसके बाद जब पेशेंट आता है तो almost ninety percent eruptions better हो गए थे। फिर उसके बाद ज़ीरो बाई टू उस और फिर उसके इरप्शंस जा नहीं रहे थे और अब वो जो टेन परसेंट बचा था, फिर मैंने उसको ज़ीरो बाई टू दिन में दो बार करके दिया, पल्सेटिला ज़ीरो बाई टू। उसके बाद उसका टोटल इरप्शन ख़त्म हो गया। तो जैसे आपने वो डिस्प्ले में देखा ही होगा, ये उसी का बैक है जो पहले का बैक था और ये करंट बैक है उसका। तो आप समझ सकते हैं कि यदि राइट मेडिसिन हो तो homoeopathy में कुछ भी पॉसिबल नहीं है, उसके बराबर से टोटलिटी मालूम होना चाहिए। तो ये एक पल्सेटिला का केस था और सोरियासिस जिससे इतना अच्छे से ठीक हुआ। तो फ्रेंड्स, ऐसा बहुत सारा है homoeopathy में जो हम डेली देखते हैं और करते हैं। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं नेक्स्ट टाइम एक यूरिथ्रल स्ट्रक्चर का केस शेयर करने वाला हूँ। यूरिथ्रल स्ट्रक्चर आप जानते ही होंगे, एक जो सर्जिकल केस है, पर वो homoeopathy से टोटल ठीक हो गया है और आज चार साल हो गया उस पेशेंट को, चार साल पहले ही ठीक हो गया और आज भी मेरे कभी-कभी कांटेक्ट पे होता है और उसका प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं है। तो हम वो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.